हेलो अब्रिवन वेलकम बैक टो एल्यम साइन्स क्लास नंबर 200 ओगनिजम्स और पॉपुलेशन का ही एंसियाटी रीकेपिशिलेशन पार्ट फ्री पार्ट वन और पार्ट वन ने स्टड़ी कर लिया था अब हम लोग पार्ट थी की तरफ बढ़ेंगे चले शुरुवात करत पार्ट वन और पार्ट टू में हमने बात की थी कि चार्ट डेवल्स होते हैं किसके एकोलोजी के अंदर जिसमें सबसे पहला था ओगनिजम, ओगनिजम के बाद में पॉपुलेशन, फिर कम्यूनिटी और उसके बाद में बायोम्स ओगनिजम हम लोग ने कंप्लीट कर लि आज सके क्यों कि काफी कंसेप्स हम वहाँ पर अल्रडी क्लियर कर चुके हैं, चलब फिर सबसे पहले शुरुआत करते हैं, पॉपुलेशन जैसे हमने लास्ट टाइम वीडियो में बात की थी कि पॉपुलेशन किसे कहते हैं, सेम स्पीशी के इंडिविजूल्स के बात करोगे, और अगर हम सेम स्पीशी के गुरूप की बात कर रहे हैं, तो फिर पॉपुलेशन के जो मेंबर्स हैं, वो आपस में इंटर ब्रीड भी कर सकते हैं, आप स्पीशी का डेफिनेशन क्या देते हैं, इस्पीशी का डेफिनेशन यही रहता है, कि वो सभी मेंबर यहाई वो सभी इंडिविजल्स जो आपस में रिप्रेड्यूस कर सके वो सभी एक ही स्पीषी को बिलोंग करते हैं तो विगोज population में के सारे मनमें से एक ही स्पीषी के हैं तो यह आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं नौ जैसे मैं इसा नहीं है और सेक्ष्वल रिप्रडुक्शन के अंदर ही इंक्लूड होगा यानि ऐसा नहीं है कि केवल सेक्ष्वल रिप्रडुक्शन के उगा थो तो हम लोग ये रिमार्ग में बिटाला है कि केवल अगर sexually production होगा तो ही population होगा ऐसा नहीं है और sexually production से जो offsprings आएगी वो भी हमारी population के अंदर ही consider की जाएगी एक पॉंड में सारे lotus plants वो पॉपॉलेशन है एक अबंडेंड हाउस में जितने भी रेट्स प्रेजंट है वो रेट्स की population है अबंडेंड मतलब जो खाली पड़ा है सा उतना कई बार बहुत सारे गरम ऐसे खाली पड़े रहते हैं ठीक है तो उन अबंडेंड हाउस में छोड पॉपॉलेशन किसी वेटलेंड में जो कॉर्मोरेंट्स हैं सारे के सारे वो सभी के सभी एक पॉपॉलेशन है कॉर्मोरेंट्स बिसिकली जो फिगर में बर्ट्स दिखा रखिए इन बर्ट्स का नाम है कॉर्मोरेंट्स और उसके लावा किसी फॉरेस्ट में जितनी भी ट population genetics और evolution यह जो तीन ब्रांच अलग अलग यानि कि ecology, population genetics और evolution इन तीनों को एक साथ जब हम लोग लिंक करके पढ़ते हैं तो उस ब्रांच of science को हम कहते हैं population ecology अब बहुत important सवाल जो नीट में बहुत बार आ चुका है वो यह कि natural selection population पे operate करता है किसी individual पे operate नहीं करता है देखो simple स nature ने उस individual को select किया nature ने उस individual को select किया जिसके पास एक character अईसा नहीं बोलते हम कहते हैं कि nature ने उस population को select किया जिस population में यह characters present थे जैसे हम लोग ने बहुत बढ़िया example देखा है sickle cell anemia के अंदर कि sickle cell anemia में जो sickle cell के carriers है उन sickle cell carriers को एक तो जो पहला sickle cell disease वो नहीं है क्योंकि sick sickle cell disease recessive है तो carrier वालों को उसके manifestations नहीं आते लेकिन लेकिन जो malaria resistance है वो sickle cell carrier में हमेशा दिखता है तो natural ने nature ने उस particular population को select करके रखा हुआ है जो की carrier से क्यों हो तो उनको selective advantage मिलता है of resistance against malaria तो ध्यान रखना है natural selection के वो population level पर ही operate करता है individual level पर operate नहीं करता और यह question exam में बहुत बार पूछा जा चुका है चलो फिर अब हम लोग compare करेंगे एक तरफ organism को और दूसरी तरफ population को कि कुछ terms है जो organisms के लिए use होती है और उस terms से related term कौन सा जो population के लिए use होगा जैसे example लेता हूँ birth या death organism की अगर death होती है तो population में हम कहते है कि death rate या per capita death rate जो death rate का जो proper name है वो है पर capita पर capita का मतलब बहता है पर individual या पर member of that population तो organism का एट्रिबूटर का death है तो population का attributat per capita death rate जैसे हम कहते है और भी बॉलजली लिए अगर बर्थ होता है तो परपिलेशन की इस वे पर्टिकुलर बतु रेट को इस तो वो मेल होगा या फिर विपेlenर से और उसी दरह से पॉब्लेशन में होता है यहांनि male to female का ratio कि male कितने है और female कितने हैं तो यह कुछ terms हैं जो हम लोग compare करने के लिए यूज करें between organisms and population तो चलो फिर हम लोग इन सभी terms को एक बार समझना चालू करते हैं सबसे पहले मैं बात करता हूँ rate की physics में आपने बहुत बार पढ़ा होगा about rate तो rate किसको कहते है rate का मतलब होता है कि with time जो changes आ रहे हैं उसको हम कहते है rate similarly population में जो number change हो रहा है population का with time उसको हम कहते है rate but it is with respect to members of population population के members के respect में हमेशा rate निकाली जाती है इस लाइन पर मैं वापर जाओंगा एक बार देखो पहले मैं बात करता हूँ birth rate कैसे निकालता है birth rate निकालने का formula आता है कि final population में से initial population minus करो और फिर उसको divide कर लो initial population से किसे divide कर लो initial population से अब सवाल आता है कि सर initial population से divide क्यों और क्या ध्यान से सुनना किसी population में अगर 20 लोग है किसी population में अगर 20 लोग है तो हम लोग जो birth rate निकालते हैं वो birth rate निकलती है उन 20 लोगों के हिसाब से मैं अभी calculate करके बताऊंगा कि कैसे initial population के हिसाब से birth rate निकलेगी उसी को कहते है per capita देखेंगे हम लोग अभी example में फिलाल आप देखो birth rate का formula क्या है final population minus initial population divided by initial population similarly death rate की अगर मैं बात करू तो death rate का formula initial minus final divided by initial दोनों में division किसे करना है initial लेकिन birth rate में final minus initial है और death में initial minus final है ठीक है और आसानी से अगर आपको calculate करना हो और आसानी से अगर आप calculate करना हो तो इसका सीधा सीधा चाहे birth rate हो या death rate हो एक common formula यह हो जाएगा change in population divided by initial population change in population divided by initial population यानी कुछ time बाद में जो population में change आया वो change divided by initial उससे निकल जाएगा आपका birth rate भी और death rate भी देखेंगे कुछ examples में से कि कैसा हम लोग यह कर सकता है कोशन है NCRT का कोशन है कि एक pond में 20 lotus plants थे last year में और reproduction से 8 ने plants आए और population कितना होगा 28 तो birth rate निकालना है सिधा सिधा अगर निकालने जाएंगे तो birth rate final minus initial final कितना है अपना और initial कितना है initial 20 final 28 birth rate निकल जाएगा final minus initial यानी 28 minus 20 divided by initial population जो की है यानी कि 8 divided by 20 0.4 of spring per lotus per year ध्यान रखना इस word पर focus करते हैं अभी मैं आपका जो doubt था कि sir per capita का मतलब हो या clear कर रहा हूं आपने जो birth rate निकाली उस birth rate की unit आपने लिखी per lotus यानी कि last year जितने भी lotus plants थे हर एक lotus plant पे हर एक lotus plant पे 0.4 of spring नहीं आई है इसलिए हम कहते हैं per capita death rate यानी per member कितना birth हुआ है या per member कितना death हुआ है तो चाहे birth rate हो या death rate हो हमेशा किसके reference में निकलेगी per capita के reference में निकलेगी इसलिए हमें ऐसा लिखते हैं 0.4 of spring per lotus per year केवल हम अगर इसको लिख दूँगा per year तो मैं गलत हूँ it would be per lotus per year फटा फट निकालना होता तो formula क्या था change in population divided by initial population तो इस question में change in population कितना है पहले 20 ता अब 28 है तो change कितना है 8 तो 8 divided by 20 शीदा answer रजाएगा 0.4 of spring per lotus per year चलो फिर आगे बढ़े आगे एक और question है इसी तरह का question यह कह रहा है कि किसी laboratory population में 40 fruit flies थी fruit flies आपको याद हो तो हम लोग drosophylla melanogaster को कहते हैं तो किसी individual में drosophylla पे हम लोग experiment कर रहे थे तो यह था कि 4 individuals थे laboratory population में initial population कितनी दी 40 fruit flies जिसमें से कितना की death हो गई 4 की किसी specified time interval जैसे की समझो एक week में यानि एक week में 40 में से 4 fruit flies की death हो गई तो आपको death rate calculate करनी है उस period में आसान है कैसे calculate करेंगे हम लोग similar simple सा है solution initial population 40 final population 36 तो निकाल देंगे final minus initial यानि 40 minus 36 divided by initial population किसे divide करें initial population क्यों क्यों क्योंकि initial population से divide करोगे तभी आप per capita value निकाल पाओगे तो 40 minus 36 यानि 4 divided by 40 यानि 0.1 individual per fruit fly per week क्या लिखर है हम लोगे है आप per fruit fly मतलब clear clear बोल रहा है कि एक fruit fly पे 0.1 individual की death हुई है इसी को भी कहते है पर capita death rate डारेक्ट निकालना होता तो change in population divided by initial population change कितना है पहले 40 अब 36 यानि की 4 divided by 40.1 individual per fruit fly per week तो कुछ ऐसे आप answers निकाल सकते हों next बहुत important topic है age pyramids बहुत बार exam में question है नीट पे सिधा आपको pyramid दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि यह particular pyramid किसको represent कर रहा है सबसे पहरी बाप तो age pyramids होता है कि आपको pyramids अच्छे से पता है कि pyramids किसको कहते हैं हम लोग अब age pyramids का मतलब हो गया कि age के हिसाब से अगर हम किसी population में किसी population में अगर हम लोग age के हिसाब से population divide करके pyramids बनाते है तो उसे हम कहते है age pyramids यानि plot कर रहे हो आप individuals को अब इसमें male भी आएंगे और female भी आएंगे पर उनके age के इसाब से जिसमें सबसे पहला example है यह ठीक है anxiety में questions आएंगे कि यह particular जो pyramid दिये रहा है वो किस तरह की population को show करा बहुत बहुत आसान है सिर्फ जितना कह रहा हूं उतना सुनो answer निकल जाएगा देखो द्यान से यह population है जिसमें तीन अलग-अलग color से हमने रिप्रेजेंट किया है सबसे पहले एक नीचे yellowish color है जो pre reproductive age बता रहा है वो सारे members जो reproductive age से पहले वाली age में यानि pre pubertal stage है उनकी puberty अभी आया नहीं प्यूबर्टी से पहले वाली stage है यानि वो stage जब वो reproduce नहीं कर सकते है उसके बाद में उन्होंने शो किया reproductive stage यानि जो blue वाले है वो सारे reproduce कर सकते है और जो सब जो पर pink वाले हैं सारे post reproductive है यानि अब वो reproduce नहीं कर पाएंगे वो old age म में पहुंच चुके अब ज्यान से सुनना किसी भी population में किसी भी population आज से 10 साल बाद या आज से 20 साल बाद वो population बढ़ेगी कम होगी या उतनी ही रहेगी ये depend करता है mostly pre reproductive के members के उपर किसके उपर pre reproductive members के उपर समझो एक example लेता हूं मैं फिलहाल एक population ऐसी है जिस population में जो reproduce करने वाले organisms है उनका number है 100 कितना number है 100 यानि 100 जो लोग है वो reproduce कर सकते हैं लेकिन उनहीं का जब मैंने pre reproductive members देखे तो वो दे 60 वो कितने दे 60 तो कुछ टाइम बाद में जो अभी reproduce कर रहे हैं वो post reproductive में चले जाएंगे और जो अभी प्रे रिप्रडक्टिव वाल है वो रिप्रडक्टिव में चले जाएंगे यानि आज की टाइम पर अगर 100 लोग reproduce कर रहे हैं तो कुछ सालों बाद में 60 लोग reproduce करेंगे यानि आपका population बढ़ेगा ये कम होगा आपका रिप्रोड़क्टिव ज्यादा है या रिप्रोड़क्टिव ज्यादा है जैसे इस फिगर के अंदर जो सबसे पहला फिगर है ये वाला इस फिगर के अंदर आप देखो प्री रिप्रोड़क्टिव वाले ज्यादा है रिप्रोड़क्टिव वाले कम है और पोस्ट रिप्र रिप्रोडेक्टिव क्या हो जाएंगे रिप्रोडेक्टिव यानि रिप्रोडेक्टिव करेंगे यानि कुछ साल बाद में जो अभी के टाइम पर रिप्रोडेक्टिव करने वाले ते उससे ज्यादा लोग रिप्रोडेक्टिव कर रहोंगे यानि पॉपॉलेशन क्या होग तो यहाँ पर आपको clear देख रहा है कि pre-reproductive कम में और reproductive ज्यादा है यानि कुछ टाइम बाद में reproduce करने वाले लोगों की संख्या और कम होगी यानी population क्या होगी decline यानी की कम हो जाएगी तो second जो पिरामेड़ हो सीधा सीधा represent कर रहा है एक declining population कोई declining population है next graph में चलते हैं लोग next graph में देखो आप लोग जितना reproductive है यह देख लो आप यह जितना reproductive है उतना ही pre-reproductive है ज्यादा फरक नहीं है आना कि उपर वाला यह जो आपको दिखा रहा है थोड़ा सा यह थोड़ा सा कम है बट करीब करीब हम लोग इसको क्या मान रहे हैं से मान के च नहीं लोग reproduce करेंगे यानि आपता population ना तो बढ़ने वाला है ना ही कम होने वाला है तो इस तरह के pyramid को कहते हैं stable pyramid तो तीसरा वाला हो गया, वो गया stable pyramid तो आसान है, pre-reproductive, reproductive से जदा है तो population expand करेगी, pre-reproductive, reproductive से कम है तो population decline हो जाएगी और pre-reproductive, reproductive, say to population stable रहेगी तो कुछ इस तरह से आप इन पिरामिट्स को समझ सकते हैं, चलिए next चलते हैं लोग, अब population size हमें क्यों निकालनी है, क्योंकि किसी भी ecosystem में या किसी भी habitat में, किसी particular species का population size हमें उसके habitat में उसके status के बारे में बताता है, कि कितना उसका उस ecology के अंदर, या नी sorry, कितना उसका उस habitat के अंद कितना role है, या क्या, क्या उसको status है, उसका अपनी habitat के अंदर, वो depend करता है उसकी population size बे, अब मुझे किसी भी ecological process की study करनी है, जैसे मैंने कहा कि, मैं study करना चाहता हूँ, दो species के बीच के competition game, या मैं study करना चाहता हूँ, predation studies करना चाहता हूँ, कि किस तरह से predators और जो prey है, उनक population है, वो change हो रहा है, ठीक है, तो competition का, competition का, या किसी भी ecological process का, कितना impact है, किसी habitat में, उसको आप evaluate तभी कर पाओगे, जब आपको उसका population size में difference पता चलेगा, जैसे कि मैं बात करता हूँ, competition की बात कर रहा हूँ, और competition में, हमें साफ-साफ देखने को मिल रहा है, कि competition की वज़ population कितना ज़्यादा है, इन दोनों के बीच में, तो अगर आपको किसी भी ecological process का impact पता करना हो, तो आप उनके population size में आने वाले change से इस बारे में पता कर सकते हैं, अब मैं बात करता हूँ, size of population के variations की, तो देखो, किसी भी habitat में, size of population में बहुत ज़्यादा variation है, जैसे कुछ जगह पर आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी, जैसे मैं example लेता हूँ, भरतपूर के wetlands के, भरतपूर हमने last studio में देखा था, लाजिस्थान के अंदर है भरतपूर जगह, तो आपको कभी भी देखोगे, किसी भी time में, तो आपको 10 से भी कम Siberian cranes देखने को इतना छोटा उनका population size रहता है, और यही आप किसी pond में जाके देखो, तो millions of clamadomonas, यानि कि एक algae है, यह क्लमadomonas, वो आपको देखने को मिलेगी number क्या है, millions of them, population का जो size है, वो बहुत ज़्यादा vary करता है, according to the different species, अब सबसे important सवाल कि population size पता कैसे करता है, यह कैसे पता करता है कि किसका population size है, तो देखो, population size represent किस से करेंगे हम, capital N से, ज्यान रखना, आगे हम लोग equations बनाएंगे, तो population size कौन represent कर रहा है, capital N, और इसको हम technically कहते है, population density, तो population density, estimate करने या पता करने के बहुत से अलग अलग तरीके है, जिसमें सबसे पहला तरीका है कि आप उस area के अंदर total number कितना है, उसको calculate कर लो, सिदी ची बात है, population size पता करना है, तो आप देख लो, कितने आपके पास में tigers हैं, या कितने आपके पास में full particular birds है, तो आप उनका total number ही निकालो, तो सबसे appropriate तरीका population density निकालने का यही है कि आप सिधा सिधा उनका number calculate कर लो कि वो कितना है, but, but, कई केवल number count करना meaningless रहता है, यानि उसका result निकलेगा, वो proper नहीं निकलेगा, उससे जो हम inference निकालना चाहते हैं, वो inference सही नहीं होगा, कैसे एक example लेके बता रहा हूँ, एक area है, उस area में करीब 200 plants है, carrot grass, यानि parthenium, mistero, forest के कितने plants है, 200, और वे सारे के सारे plants मौजूदे एक जिसका बहुत बड़ा canopy है, canopy हमने last study में देखा किसको कहते हैं, किसी भी plant tree का, जो उपर वाला coverage ही रहता है, किसी tree के नीचे खड़े हो, कि आप उपर देखना कभी, उसका coverage देखना कितना बड़ा है, उसको कहते canopy, बहुत बड़े canopy वाला एक बरगत का पेड है, एक area में है, कि आसपास 200 karat grass है, अब एक population number के हिसाब से बात करूँ, तो मैं ये बोलूँगा कि population density karat grass की bayon tree से बहुत जादा है, एक bayon tree 200 karat grass, आप देखो कितना जादा number है, अगर मैं इस हिसाब से inference निकालू, तो मैं इस हिसाब से तो मैं ये बोल दूँगा कि इस particular habitat में karat grass का role बहुत जादा है, क्योंकि उसका population size बहुत जादा है, बट ऐसा कहना गलत हो जाएगा, ऐसा कहना गलत हो जाएगा, क्योंकि ये जो एक single bayon tree है, इस single bayon tree ने provide किया है, बहुत सारी species को एक habitat और बहुत सारी species को एक particular ecological niche, अगर मैं ये bayon tree यहां से हटा दूँ, अगर मैं ये bayon tree यहां स systems भी निकल जाने वाले हैं, क्योंकि ये एक habitat प्रोवाइड कर रहा था उन सब के लिए, यानि कि अगर ecological role कि मैं बात करूँ, तो इस ecological role के हिसाब से bayon tree का role carrot grass से जादा है, बट population density के हिसाब से हम कहेंगे, कि नहीं sir, carrot grass का value ecology में, मतलब इस particular habitat में जादा है, बट ऐसा नहीं है ये सिधा सिधा एक गलत report दे रहा है, underestimate कर रहा है उस bayon tree के role को, तो ऐसे मौकों पर, ऐसे मौकों पर हम एक number count करने से बहतर है, कि हम bio mass की बात करें, या फिर percent cover की बात करें, कि उस particular area में कितना area जो है cover करके बैटा है bayon tree, या bayon mass आप सिधा सिधा देख लो, कि कि किसका कितना बायो मास है, अगर आप बायो मास के साब से calculate करोगे, तो इस area के अंदर bayon tree का जो बायो मास आएगा, वो 200 karat grass से कहीं गुना ज़ादा होगा, और वो एक true picture देगा, आपको इस particular habitat में किस organism का कितना, कितना role है, तो वो उस हिसाब से निकलेगा, तो हर बार number count करना सही नहीं हो होता है, इसके अलाबा, कभी-कभी ऐसा होता है कि number count करना possible ही नहीं है, आप count करी नहीं सकते, ऐसा करो हो सकता है, जो population बहुत जादा हो, और उतना time आपके पास आप दे ही नहीं सकते, कि आप उस पूरे population को calculate कर सको, या फिर मेरे साब तो impossible है कि आप calculate करी नहीं सकते, जैसे म एक example ले लेता हूँ, पैक्ट्रिडिश, पैक्ट्रिडिश जिस पर आपने bacterial culture बनाया, अब पैक्ट्रिडिश में आपको यह जो दिख रहा है यहाँ पर, यह जो rare color के dots दिख रहा है सारे, देखो यह bacterial colonies है, यह क्या है, bacterial colonies, आप इनको direct bacteria नहीं समझा है, कि सर देखो यह एक bacteria यह दूसरा bacteria ऐसा नहीं है, bacteria naked eye से दिखाई नहीं देता, पैक्ट्रिडिश पर जो आपको दिखाई देता हूए bacterial colony, वो bacteria नहीं है, आपको इस bacterial colony के अंदर भी, इस bacterial colony के अंदर भी बहुत सारे bacteria देखने को मिलेंगे, जब आप इसको microscope के नीचे देखोगे, अब मैं अगर आ number calculate करना बहुत time taking procedure है, तो हम क्या करेंगे, तो खासका अगर पैट्रिडिश की बात करें, इस bacterial culture की तो NCRD में सिधा सिधा सवाल पूच के सोड़ दिया, कि बताओ मैं कि कैसे calculate करोगे किसी bacterial culture में की number of bacteria कितने हैं, तो ऐसे cases में हम लोग bacteria नहीं count करके, हम लोग count करते हैं, colony forming units, क्या calculate करेंगे, colony forming units, या फिर biomass आप calculate कर सकते हो, लेकिन biomass calculation जो है, वो ज्यादा use नहीं किया जाता, जो proper तरीका है, वो proper तरीका है कि आप count करते हो number of CFU, यानि colony forming units, next बात करते हैं, कि हम लोग relative population density calculate कर ले, मैं आपको एक lake पे ले गया, और lake पे ले जाने के बाद आपको बोला कि चलो count करो, इस lake में किकनी fish है, तो आप बोलोगे कि sir, यह possible नहीं है, यह कैसे count कर लोगे आप, यह possible नहीं है, यह बहुत difficult है यह काम करना, तो उस case में relative population density देखते हैं, क्या करते है, relative population density देख लेते हैं, हम लोग क्या करते हैं, जैसे कि fish की बात करें हम लोग, तो हमने fish प कि हाँ, इतना relative उसका population density है, अब ऐसा नहीं है, ऐसा थो हम बोल देंगे कि sir, यह तो गलत तरीका है, रिपोर्ट करने का, क्योंकि जिस area में मैंने वो net लगाया हो सकता है, उस area में fish उस वक्त ज्यादा थी, हम लोग even एक trap के हिसाब से बात नहीं करते, किसी particular area में, पांच य है जगा पर ऐसे trap लगाऊंगा, और उनमें, बाद में average निकलता है, और उस average के हिसाब से हम लोग relative population density calculate कर लेते हैं, कई बार तो ऐसा होता है कि हम लोग forest के अंदर tiger का अगर census करना हो, census मतलब कि population calculate करना, तो जब tiger census की जाती है, national parks में, tiger reserves में, तो कई बार हम लोग उसके pug marks को यह पाओं के निशान calculate करके हम लोग देख लेते हैं, अब आप सोचे होंगा कि यह पाओं के निशान तो कि इसी भी animal के हो सकते हैं, पर ऐसा नहीं है, अगर आप Google करोगे, तो हर organism का जो pug mark रहता है, वो characteristic रहता है, इसमें इतना characteristic रहता है कि आप यह pug marks देखकर यह भी बता स सकते हो कि वो tiger male tiger है, या फिर female tiger है, या इसके लिए आप फिकल पैलेट्स भी देख सकते हो, फिकल पैलेट्स मतलब फीसिस किसको कहता है हम लोग, जो solid excreta रहता है, तो जो solid excreta के जो pellets है, उनको भी देखके आप बता सकते हो कि tiger का population कितना होगा, अब आप सोच रहूंगे कि सर ये तो कैसे possible है, कि फिकल पैलेट्स देखके आप कैसे बता सकते हो कि कौन सा organism है, आपको इसके लिए च्छोटा सा example देता हो, मैं अगर आपके सामने cow dung में रख दू, जो आपने बहुत बार देखा है, और एक तरफ में आपके सामने रख दू किसी goat का फिकल पैलेट तो क्या बता नहीं सकते है कि कौन सा goat का फिकल पैलेट है और कौन सा cow का फिकल पैलेट है, बिल्कुल आप बता सकते हो, क्यों कि आपने वो चीज़ें बहुत बार देखी है, similarly हर organism के फिकल पैलेट्स में कुछ characteristics, size, shape, color, यह सब रहता है, तो उनके इसाब से हम ये चीज़े आराम से बता सकते है, वो किस particular animal का रहेगा, तो इनके बेस पे भी ये सारी चीज़े possible है, तो फिर सबसे important topic आज का जो यहाँ पर है, वो है population growth, यानि जो population growth हो रही है, उसकी हम लोग बात करेंगे, सबसे पहली बात population size static नहीं है, अगर 2011 के अंदर इंडिया में 1 करोड 10 लाक थे, तो आज हो सकता है, 1 करोड 60 लाक लोग हो, या 1 करोड 50 लाक लोग हो, population size static नहीं रहती है, हमेशा change होती ही रहती है, अब population किसी भी organism की depend करती है, बहुत सारे factors पे, जिसमें सबसे पहला factor है, food availability, बिल्कुर सिदा सा काम, बताता हूँ मैं आपको एक area है, उस area में famine पढ़ निकल जाएगी, तो उस particular habitat में population कम हो गया, predation pressure, predation pressure मतलब कि जो predators है, अगर उनका number में किसी particular area में बहुत जादा बढ़ा दू, तो जो prey का population बहुत कम हो जाएगा, तीसरा adverse weather, बाड़ा गही, बहुत जादा सुखा पढ़ गया, तो जब adverse weather हो जाएगा, weather condition सब वहां पर रहने लाइक नहीं है, तो वहां से population क्या कर जाएगी, migrate, तो उसे साब से population बापोशन की कम हो जाएगी, तो population depend करती है, बहुत सारे factors पर और यह team factors जो NCRT ने लिखर केता है, अब कौन कौन से factors है, जो responsible है, population के fluctuation के लिए, fluctuation मतलब changes, population change लाने के लिए कौन कौन से factors, responsible है, दो factors की ब figure पर चलते है, बीच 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 में हमने रखा, population density की सी area का population density है, और हो रिप्रेजन कर रहे हम capital N से, अब सबसे पहले मैं बात करूंगा, natality की, natality का मतलब होता है, birth, natality का मतलब क्या होता है, birth, अब अगर किसी population में birth rate जाधा होगी, या number of birth जाधा होगे, तो उसे population क्या हो जाती है, death, यह जो motility के नीचे capital D लिखा है, इसका मतलब है death, natality के नीचे जो capital B लिखा है, इसका मतलब है birth, motility, यानि death, किसी population में death होगी, तो population कम हो जाएगी, तो मैंने लगा दिया minus sign और arrow कर दिया, इस तरफ यानि कि population से लोग बाहर आरे, बाहर आरे मतलब कम हो रही है, नेक्स बात करता हूँ, मैं immigration, अब दिको immigration की बात करूँगा, immigration हो या emigration हो, word दोनों के पिसे क्या लगता है, migration, क्या word लगा है, migration, यानि की migrate कर जाना, वहाँ से निकल जाना, अब अगर आप migrate करके किसी population के अंदर आ रहे हो, तो आप उसको कहोगे immigration, क्या कहोगे, immigration, confused होते हो तो याद कर सकतो, i m की जगा यहाँ पर लग लो, i n, i m की जगा क्या लिख लो, i n, यानि immigration का i m, i n, यानि in, i for in, ये भूल जाओ, तो इसको याद कर लो, e for exit, emigration में e का मतलब क्या है, exit, immigration में i का मतलब क्या है, in, यानि अंदर आ रहे हो, तो population बड़ा होगे, तो sign प्लस का, emigration exit कर रहे हो, यानि e, तो sign लगेगा, minus का, यानि emigration population कम करेगा, death population कम करेगा, birth और immigration population बढ़ेगा, increasing factors में natality यानि birth या फिर immigration, immigration, emigration, clear picture से आपको clear हो जाएगा, यह population 1 है एक, ठीक है, इस population 1 से यहाँ पर यह, यह वाली population number 1, और यह population number 2, यानि first population से एक bird निकल कर second population में गया, यानि first population में तो क्या हो गया, emigration, यानि bird exit कर गया, second population number in आ गया, यानि emigrate कर गया, तो second population बढ़ जाएगी, first population कम हो जाएगी, clear decreasing factors में emigration और death, तो यह population change की बात है, अब मैं बात करता हूँ, population both equations पे आते हैं, हम लोग, बहुत easy से equations है, अगर आपका physics strong है, mathematics बच्पन की strong है, तो आप अराम से चीज़ें कर लोगे, n t plus 1, मतलब मैं ऐसा कह रहा हूँ कि, एक population है, जिसका मैंने सबसे पहले calculate किया था, उसका population size जब time था t, जब time क्या था, t, अब कुछ time बाद में, मैंने time क्या कर दिया, t plus 1, तो मुझे कुछ time बाद, यानि t plus 1 जो time है, उस time पे मुझे population calculate करनी है, तो n t plus 1 क्या होगा, सबसमें पड़ें तो initial population, initial population में, एड क्या क्या करूँगा, तो मैं adding करूँगा, बर्थ को और immigration को, और subtract क्या क्या करूँगा, और گ्स सब्ट्र Bluetooth करूँगा, मैं डेत को और emigration को, तो मेरे सामने एक बहुत simple से eqpluson दार, औरिजिनल पॉपुलेशन में बर्थ और इमिग्रेशन को एड कर दो और डेथ और इमिग्रेशन को कम कर दो आपके सामने नहीं पॉपुलेशन आ जाएगी अब यहां पर दे को इतनी चोटी चीजे बिसिक्स आपको आते होंगे अब नॉर्मल कंडिशन में अगर बात करू क किसी भी पॉपुलेशन डेशन काम हो रही है या बढ़ रही है तो किसी अमेल कंडिशन में जो इमप्रेटर से वो है बर्थ और डेंथ क्या है बंद और देथ एइंविंग्रेशन और पर इमिग्रेशन को इतना बड़ा रोल हम लोग नहीं मांगते अगर नॉर्मल बसा है तो उस नए नए हैबिटेट में बर्थ के वज़े से इतना population increase नहीं होगा जितना immigration या emigration की वज़े से होगा तो ऐसे cases में immigration ज्यादा role play करेगा देन birth rate एक नहीं नहीं city बनाई में उस नहीं नहीं city में जो नहीं लोग आएंगे जितने ज्यादा नहीं लोग आएंगे उतना population बढ़ेगा सबसे दो नहीं लोग आए अब हम वेट कर रहे हैं कि यह नए individuals को बर्थ देगा तो उसमें बहुत टाइम लगेगा तो immigration ज्यादा role play करेगा देन भी बर्थ अब सब्सक्राइब चीज population growth model questions बहुत सारे हैं इनके उपर graphs हैं कुछ अच्छे बहुत इजी से questions हैं बहुत आसान से topic हैं हम लोग आराम से समझ सकते population growth model में हम लोग 2 models की study करेंगे कि कीस तरह से population increase होती है ठीक है इबने पहला model है exponential growth या geometric growth exponential हमें पता है exponentially बढ़ती है जब कोई चीज और geometric growth geometric growth का क्या मतलब होता है geometric and exponential growth एक ही टाइप की growth होती है जिसमें कुछ इस तरह से growth चलती है 124 मैंना double double होता जा रहा है एक से 2, 4, 8, 16, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048 इस तरह से growth होती है उसको आप कहता है exponential growth या geometric growth अब यह चीज तभी possible है जब resources कैसे हो unlimited resources कैसे हो unlimited simple concept में आपको दे रहा हूँ NEET का exam है और government ने बोल दिया कि seats unlimited है seats क्या है unlimited आज अगर 16,000,000 बच्चे NEET का exam दे रहे है 16,000,000 बच्चे NEET का exam दे रहे है कब जब number of seats क्या है limited government ने बोल दिया number of seats unlimited है number of seats unlimited है तो आप सोचो कितने बच्चे NEET का exam देंगे मुझे तो लगता हर कोई class 12th के बाद में NEET का exam देगा क्योंकि number of seats unlimited है कौन doctor बनना नहीं चाहेगा 11,12th NEET का exam दिया अगर आप doctor बन रहे हो तो resources क्या कर दिया unlimited तो आपका population size बहुत ज़्यादा increase हो जाता है अब Darwin, Darwin ने हमें पता theory of natural selection देते हैं और natural selection theory देते वक्त उन्होंने यह चीज observe की कि एकर किसी resources, किसी habitat में resources unlimited कर दो तो कोई भी particular species अपने अंदर का innate potential है reproduction का या अपना number increase करने का उसको पूरी तरीके से realize कर सकती और वो अपना पूरा number increase करेगी कब जब resources वहाँ पर कैसे हो unlimited समझ भाई चीज तो अपना reproductive fitness maximum show करेगी अब simple सी बात है same सा concept है आप भी पूरा try देदोगे अपना की नहीं मुझे neat clear करना है कब जब आपको पता है कि seeds बहुत सारी है वहाँ पर equation देखूंगा मैं dn by dt n क्या है population size लिया मैंने जिन्हों ने physics अच्छे से पड़ी है उन्हें पता है जब भी हम किसी भी number को by dt यानि differentiation के साब से उसको by dt से divide करते हैं मतलब हम उसका rate of change की बात कर रहे है यानि population का rate of change है कि इस rate पे population change हो रहा है उसका अगर मैं हमला बनाओ dn by dt तो वह होगा b minus dn है n इस original population size d minus d यानि birth minus death 100 की population थी 10 birth हुए 3 death हुए बड़े कितने है 10-3 साथ समझ भाए चीज तो वह rate of change of population आप रहे से calculate कर सकते हो अब समझो मैं याप ए b minus d को परले मैं बता देता हूँ n population size है b है birth rate जो पर capita होगी obviously d है death rate वो भी per capita होगी और t है time period अब समझो b minus d को मैंने लिया r एक बार के लिए समझ लो r क्या मैं बताऊंगा थोड़ी देर में b minus d को मैंने consider कर लिया r तो यह formula क्या हो जाए increase यानि कोई species कितना natural increase show करेगी उसका intrinsic rate यानि जो उसका internal rate उस organism के अंदर का जो internal potential है अपना number increase करने का उसको मैं कहते है intrinsic rate of natural increase अब सीधी सी बात है birth जादा होंगे death कम होगा तो आर्व जादा होगा तो वो उसकी reproductive fitness की बात कर रहा है मैं बार बार इसी बात पर focus करता हूँ कि जब हम लोग बात करते है survival of the fittest तब हम लोग यहां पर जो fittest है वो fittest है reproductive fitness की हम लोग बात करते है कि जो इस पीशी जितना ज़्यादा रिप्रड़ेक्टिवली फिट होगी वही सर्वाइव करेगी तो यह आर आर जो वैल्यू है वो सीधा-सीधा आपके रिप्रड़ेक्टिव फिट्नेश को बताती है जिस पॉपॉलेशन का र ज्यादा होगा वो पॉपॉलेशन उतना ही erbiotic factor कितना जादा impact कर रहा है उसको अगर आपको calculate करना है तो आप उसका R निकालो जैसे मैं particular बात कर लेता हूँ high temperature की अब high temperature किसी भी population पे कितना impact डाल रहा है वो depend करेगा उसके R पे जैसे समझो उसका R था initially 2 initially कितना था 2 फिर high temperature की वज़े से उसका R कितना आ गया 1.5 तो इस clearly बता रहा है कि उस high temperature की वज़े से उस population में जो R है वो कम हो गया इसका मतलब जो उसका reproductive fitness है वो कम हो गया यह सिधा-सिधा impact शो कर रहा है high temperature का उस population growth पे तो यह R वो important parameter है जिससे आप impact को पता कर सकते हो कि कितना impact उस पर हुआ है अब NCRT ने कुछ particular organisms का R का value दे रहा है उन्होंने का Norway का Norway में जो rate है उसका R का value 0.015 उसके लवाँ floor beetle एक तरह का beetle रहता है 0.12 और 1981 का जो reports है इंडिया की population का एक चीज़ बता दू मैं आपको यहाँ पर इंडिया में जो census होता है यानि कि जो population calculation होती है human population calculation ह हर 10 साल में एक बार होती है 1981, 1991, 2001, 2011 और अब 2021 में भी यह वापस calculation होगा तो 1981 की जो हमारी value निकली थी R की उस वक्त वो थी 0.0205 कितने निकली थी 0.0205 अब आप सोच रहोंगे कि सर हमने यह humans में R की value निका ली कैसे तो बहुत आसान है आपको करना क्या है R मतलब B-D यानि birth rate माइनस death rate आप उस particular country या area का birth rate निकाल लो death rate निकाल लो minus कर लो आपको क्या मिल जाएगा R का value चलो फिर वापस exponential की और बात करते हैं हम लोग ग्राफ पहाचाते हैं जो NCRT ने graph दिया exponential growth का अब अगर आपने physics में graphs पढ़े होंगे physics अच्छे से पढ़े होगी तो आपको इस तरह से graph मिलता है इस तरह का curve मिलता है जिससे आपके तो J shaped curve तो किस curve का shape सिदा सिदा कैसा है J shaped दीरे दीरे पहले तो initially क्या हुआ initially यहाँ पर population जब थे दीरे से increase हुई और दीरे से increase होने के बाद में यह population बहुत ज़्यादा बढ़ गई अब आप सोचोंगे कि सरी population पहले दीरे क्यों है तो exponential growth देखो 1, 2, 4, 8 यह दी में 1, 2, 4, 8 एक slow growth 16, 32, 64, 128 वो बढ़ गया इसके जैसे J shape ऐसा आता है equation क्या रहे है कि dn by dt equals to rn curve कैसा रहेगा J shape curve रहेगा ठीक है अब मैं अगर इसी equation को उसके integral form में लेखूँ तो आपको आता होगा integral form लेखना तो आप इसको ऐसे लिखते हो किया होगा आपने physics में बहुत बारेशा nt equals to n not e rt अब इसमें सारे words आपको परता ही है यह जो e है वो e जो base लेतो आप log का वो base रहता है nt population density after time t n0 population density है time zero यानी initial population n0 है और final population है nt अब कोई भी specie को अगर आप किसी तरह से checks नहीं दो check मतलब कोई रुकावट अगर किसी स्पीशी पे आप किसी तरह की रुकावट नहीं रखो तो बहुत कम time में उसका population density density बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा अब ncrt ने ncrt ने एक छोटी सी कहानी कि थू इस population growth को समझाने की बात की उन्होंने कहा कि एक बार एक minister और एक राजा के वीच में सब सेहला जो इसको है रेचस गोड में उसमें रखना एक गहू का दाना ने ?sk वाले में रखना दो राजा ने शवर्त रख ली राजा भी गया अब राजाने बोला ठीक है皆さん मिंनीस्टर की शहत पूरी कर दो उसके जने गहू के दाने के दाने करना कि जब आधा चैस बोर्ड के जब राजा ने आधा चैस बोर्ड कंप्लीट किया तब जो गेहूं के डानों का जो नंबर निकला वो राजा को रेलाइज हुआ कि उसके पूरे राज्य में जितना गेहूं बनता है उससे भी कम पड़ रहा है यह नंबर तो अब आप सोच सकते हो कि exponential growth किस तरह से बढ़ता है तो इस story के थुरू exponential growth को समझाने की try की गई next बात करते है logistic growth की logistic growth यहां रखना logical growth है याद करने का तरिका बता रहा हूं logical growth है जो मैंने पहली बात कर दी exponential growth वो practical नहीं है वो practical नहीं है क्यों practical नहीं है क्योंकि इस पूरी दुनिया पे ऐसा कोई habitat नहीं है जहां पर आपको unlimited resources मिले क्या आपके जिन्दगी में या आने वाले हजारों साल में ऐसा possible हो पाएगा कि नीट की सारी की नीट में unlimited seeds हो ऐसा possible नहीं हो सकता competition हमेशा रहेगा resources हमेशा limited रहेंगे किसी भी population को nature में कभी भी unlimited resources नहीं मिल सकते तो exponential growth practical growth नहीं है जो logical growth है जो practical growth है वो है logistic growth अब simple सा fund है resources अगर limited होंगे तो हमेशा क्या होगा competition limited resources competition जदा competition होगा तो survival of the fittest competition में जो सबसे जदा reproductive fitness शो करेगा वो ही survive करेगा need की shifts अगर limited होगी तो वही select होगा जो की सबसे जदा तैयरी करेगा सबसे जदा practice करेगा सबसे जदा पढ़ाई करेगा अब natural caring capacity की बात करता हूँ अब caring capacity को मैं एक एनलोगी से समझाता हूँ आपको यहाँ पर हर एक इंडिया के अंदर बहुत सारे medical colleges है अब उन medical colleges के अंदर एक caring capacity है क्या है caring capacity किया ने कितने number of students को carry कर सकता है यह नि कितने number of students को admission दे सकता है समझो यह number आया x समझो यह number आया x तो हमारे इंडिया में need के seats कितनी होगी x क्यों क्यों क्योंकि चितने भी medical colleges है और medical college की carrying capacity कितनी x हम इतने students ही ले सकते हैं हमारी capacity इतनी ही है समझो तो उससे जदा आप number of students बना नहीं सकते है उसे तरह से nature की भी एक carrying capacity होती है एक room के अंदर एक room के अंदर अगर मैं बोलूँ आप कितने number of cats fit कर सकते हो यह कितनी बिल्लियों को आप एक साथ रख सकते हो ताकि वो आराम से survive भी कर सके है ऐसा तो है नहीं नहीं कि आप जबर्दस्ती बहुत सारी को डाल दो गए है उससे आप डाल तो दो पर वो survive नहीं कर पाईगी तो nature में हर एक habitat का carrying capacity होता है जिसको हम कहते हैं के और यही carrying capacity decide करेगा कि population कितना grow होगा अगर आप कभी भी nature में को भी population carrying capacity से ज़्यादा बढ़न नहीं सकता यानि logistic growth में सीधा सा concept है population बढ़ेगा तो population carrying capacity तक आकर रुक जाएगा उससे ज़्यादा population नहीं बढ़ सकता nature के अंदर एक given habitat के अंदर enough resources होते हैं कि वो एक maximum possible number को sustain कर सके उसके बाद में growth possible नहीं हो सकती और इसी limit को हम लोग कहते हैं natural carrying capacity यानि जो हम लोग exponential growth में जो हमने equation दीती dn by dt वाली वो अब हम लोग यहाँ पर हलकिसी change कर रहे हैं और change करके हम लोग इसमें कर रहे हैं carrying capacity यानि की k तो अब actual में जो logistic growth की equation है वो क्या है dn by dt equals to rn k minus n divided by k यहाँ पर k क्या है carrying capacity और वाकी n और t और r आपको अच्छे से पता है अब जो graph यहाँ पर बनकर आएगा जो curve बनकर आएगा उसको आप कहते हो sigmoid curve क्या कहते हो sigmoid, sigmoid मतलब क्या होता है s-shaped उसे पहले graph पे चला जाता हूँ अगर मैं आपको बोलू कि x-axis पे है time और y-axis पे है population size तो सबसे पहली बात तो with time population पहले को देरेगरे increase हुई फिर यहाँ पर एक acceleration phase आया ठीक है मतलब की accelerate हुई उसके बाद में हलकी सी population में deceleration आया मतलब जिस speed से पहले बढ़ रहती उस speed से नहीं बढ़के थोड़ा क्या होई decelerate और population यहाँ पर आने के बाद में क्या हो गई limited इससे जदा population नहीं बढ़ेगी उसी को आप कहते हो carrying capacity यानि इस particular चीज को यहाँ पर आने के बाद में population की क्या चुकिए carrying capacity यानि इसको में reproduce करूँ अगर y-axis पे तो हम लोग कहां इसको आप कहते हो leg phase क्यों कहते है leg phase क्योंकि यहाँ पर population थोड़ी leg कर रही है यानि दीरे दीरे बढ़ रही है उसके बाद में आएक phase of acceleration यानि population accelerate करेगी फिर कुछ ताइम बाद में population decelerate करेगी मतलब जिस speed से पहले बढ़ी थी उस speed से नहीं बढ़की थोड़े उसका बढ पॉपुलेशन बढ़ रही है लेकिन phase of acceleration से कम speed में बढ़ रही है इसलिए मैं इसको कह रहा हूँ phase of deceleration और चौथे phase को हम कहते है अस्यम्टोट phase, asymptote phase मतलब अब यह जो curve है अब यह जो curve है उसमें change नहीं आएगा और यह curve इसी तरह से flat चलता जाएगा इस से उपर curve नहीं ज यह ए और बी ए उन्होंने बता दिया अब सिदा सिदा जिए शेब करो किसका है exponential बीशेब करो किसका होगा logistic growth का और यहां पर यह आगया asymptote phase, asymptote phase को y-axis पर लेके जाओगे तो क्या बने का यहां पर यहां पर यह carrying capacity कि इतनी है, I hope चीज़ें आपको समझ में आ रही है, अब because resources animals के लिए finite है, यानि कि infinite नहीं होकर finite है, limited है और आज नहीं तो कल अगर अभी समझो बहुत ज़्यादा resources है भी, अभी समझो बहुत ज़्यादा resources है, यह जैसे मैं समझो कि monsoon season आया, monsoon season के अंदर इतनी ज़्यादा हरियाली हो गई कि बहुत चारे animals को क्या है, अब बहुत सारा food मिलने लगा, but that doesn't mean कि वो food हमेशा वहाँ पर रहेगा, वो आज नहीं तो कल वापस limiting हो जाएगा, इसलिए logistic growth model को more realistic, यानि ज़्यादा real माना कया है, next is life history variation, life history variation का मतलब है कि जो life का evolution हुआ है, उसका अगर मैं पूरा history देखू, तो बहुत सारे variations देखने को मिलेंगे अब वो कैसे है, वो समझना कि populations, Darwin ने कहा था, वापस बता रहा हूँ, survival of the fittest में, fittest का मतलब है reproductive fitness, यानि populations अगर evolve होती है, तो वो अपना maximize करती है reproductive fitness को, ताकि उनका survival बढ़ सके, और उसी fitness को नाम दिया गया है, Darwinian fitness, और ही Darwinian fitness, आप calculate कर सकते हो, उसका R का value calculate, करके जितना ज ज़्यादा उस species का Darwinian fitness होगा, और organisms evolve करता है, और अपनी सबसे ज़्यादा efficient reproductive strategy show करता है, जितना ज़्यादा efficiently reproduce करेंगे, उनका R का value उतना ही ज़्यादा होगा, अब variations जिनकी में बात कराता, life history variations वो क्या है, तो देखो organisms जब breed करते हैं, तो कुछ organisms life में एक बार breed करते हैं, ज कुछ organisms ऐसे हैं, जैसे most of the birds और mammals, यह life में बहुत बार breed करते हैं, लेकिन कुछ organisms एक बार breed करते हैं, उसके रावा organisms की offsprings की मैं अगर बात करो, तो कुछ organisms ऐसे हैं, जिनकी offsprings का size बहुत छोटा है, लेकि number बहुत ज़ादा होता है, यानि वो एक साथ, बहुत सारी offsprings produce करत और कुछ organisms ऐसे हैं, जिनकी offsprings का size बढ़ा है, रही number बहुत कम है, जैसे हैं अपने birds और mammals, अब सवाल ही आता है, यह जो इतना variation है, evolution में, या history के अंदर इतना variation हैं, अमंग organisms, तो उससे, इसको क्या फाइदा है, या कौन better है, या अगर मैं सवाल करूँ, इनहीं के बारे मे जैसे small size offsprings बहतर है, या large size offsprings बहतर है, एक साथ ज़्यादा offsprings produce करना ठीक है, या कम offsprings produce करना ठीक है, तो कौन सा desirable है, तो इसका जो answer है, वो answer यह है, कि वो depend करता है, कि आप जिस habitat में survive कर रहे हो, उस habitat में, और biotic factors जितने भी है, उन्होंने, उन्होंने आपको किस तरह से limit कर रखा है, यानि कि evolution हमेशा होता है in relation to the constraints, constraints मतलब hindrances बाधाएं, तो biotic factors और biotic factors किस तरह की बाधाएं produce कर रही है, उसके साब से अलग-अलग organisms, अलग-अलग तरह के variations show करते हैं, तो यह कह पाना मुश्किल हो पाता है कि कौन सा बहतर रहता है, और इसी field में आज की टाइ Thank you very much for watching us, NCRT की एक भी line या एक भी statement, एक भी term, एक भी diagram हमने यहाँ पर miss नहीं किया है, यह video देखने के बाद आप NCRT का यह वाला particular segment बहुत अच्छे से study कर लो, यहां तक की diagrams के नीचे जो labeling दे रखी है वो, और diagrams के नीचे एक explanation दे रखा है तो वो तक study करो, क्योंकि कई ब पढ़ो, यह video देखो, ठीक है, नेक्स्ट जो होगा, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग discuss करेंगे about competition, predation, यानि जो interaction is species का उसके बारे में, तो आप उसको पहले अच्छे से, NCRT से पढ़के रख ले, ताकि आपके लिए चीज और आसान हो जाएगी, ठीक है, और हम लोग उस यहाँ पर बहुत जल्दी अप्लोड कर देंगे, थैंक यू वेरी मुच पर वाचिए उस्ट